हाँ जी <clears throat> कैसे हो? गुड इवनिंग। चलो जी, तो साहब ऐसा है कि पिछली क्लास में हम लोगों ने आ, कौन सा चैप्टर किया था? Complete interest rate risk management. उसके पहले डेरिवेटिव्स। क्या दोनों ही सिंपल चैप्टर थे? हाँ। अब और एक सिंपल चैप्टर है, उन दोनों चैप्टर से भी ज्यादा सिंपल है, जिसका नाम है forex, foreign exchange risk management. Sir इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि नहीं? तो पहली बात अच्छे से समझ लो, ये इंपॉर्टेंट है और लगभग दो क्वेश्चन आ सकते हैं आठ आठ नंबर के, मतलब ये समझ लो पंद्रह नंबर का फॉरेक्स आ सकता है आपके एग्जाम में। फिफ्टीन मार्क्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चों का कहना था जब मैं फॉरेक्स पढ़ा रहा था कि सर इसमें तो मैथ्स है, कौन कहता है? अगर आपको मैथ्स बिल्कुल भी नहीं आता मेरी तरह हो तो हंड्रेड परसेंट आपका फॉरेक्स में इतना सा भी दिक्कत नहीं होने है, क्योंकि मेरा भी टेंथ में मैथ्स में नंबर सौ में से थर्टी थ्री मार्क्स है, हंड्रेड आउट ऑफ मतलब थर्टी थ्री आउट ऑफ हंड्रेड, तो आप समझ ही सकते हो कि मेरा मैथ्स कितना खराब है। तो मुझे उम्मीद है कि आप भी अगर मेरे जैसे हो तो भी कोई चिंता वाली बात नहीं है। ठीक है सर, नाम क्या है चैप्टर का? फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट, और ये हमारा रहेगा चैप्टर नंबर थ्री। सर यहाँ भी रिस्क मैनेजमेंट है क्या? इससे पहले हमने इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट पढ़ा था, वहां भी हमने रिस्क को मैनेज किया था। बहुत सारे तरीके थे, cap, collar, floor, FRA, swap, बहुत कुछ पढ़ा। यहां भी है, पर यहां इंटरेस्ट रेट का रिस्क मैनेजमेंट नहीं है। यहां किसका रिस्क मैनेजमेंट है? तो देखोगे तो यहां किसका है? फॉरेन एक्सचेंज का, करेंसी का। ठीक है सर। सर करेंसी का रिस्क मैनेजमेंट मतलब, हम्म, अब चैप्टर स्टार्ट करते हैं। और ये एक्सपोजर लिखा, इसका मतलब ये मतलब ही ये रिस्क ही मैनेजमेंट करने में करीब करीब दस इंटू तीन घंटे की एक क्लास, तीस घंटे लगेगी, तीस घंटे कम से कम तीस घंटे में मैं आपको यही समझाऊंगा कि रिस्क कैसे मैनेज किया जाता है फॉरेन एक्सचेंज का। पर इससे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि आखिर रिस्क है क्या, तभी तो उसको हम हेज करने की कोशिश करेंगे, मैनेजमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो चलो जी समझने की कोशिश करते हैं, आराम से समझते हैं। आ, मेरा मुझे ना बस आप लोगों का साथ चाहिए इस चैप्टर में। ठीक है सर, हम लोग तो तैयार ही हैं। तो सुनो बच्चों सुनो, ये हो आप कहाँ हो? इंडिया में। ठीक सर, हम सीए बन गए हैं कि आप सीए बन चुके हो, और एक कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनी, और ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करती है। मान लो मल्टीनेशनल है तो काम इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी होता और बहुत कुछ होता होगा। कहाँ से डील होती है? विदेशों से। विदेश में एक नाम ले लेता हूँ, यूएस से डील हो रही है। ठीक है सर, यूएसए से। यूएसए में कोई पर्सन है सर, उस पर्सन का नाम क्या है? श्याम। कैसी बात करते हो, यूएस में मिस्टर श्याम कहाँ से आएगा? मिस्टर ए। तो ये कंपनी क्या करती है, मिस्टर ए के साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करती है और इनको देना पड़ रहा है एक लाख डॉलर, और एक डॉलर की कीमत अभी है रुपीस सेवेंटी एट। तो कंपनी आपसे पूछेगी सीए साहब कि बताओ यार एक लाख डॉलर का पेमेंट करना है तो एक लाख डॉलर्स के लिए से एक डॉलर है सेवेंटी एट का, तो एक लाख डॉलर के लिए हमें कितने रुपए लगेंगे? सर ये ऐसा नहीं लग रहा कि बिल्कुल बच्चों वाला काम है, रुपीस सेवेंटी एट लैक्स। तो सर इस चैप्टर में आप ये सिखाने वाले हो एक लाख डॉलर के लिए कितना रुपया लगेगा, ये तो कोई भी बता देगा बेटे, मैं ये नहीं सिखाने वाला हूँ। अभी सुनो आगे सुनो, ये तो करना ही है, ये तो आपको आता। अच्छा यहाँ भी ऐसी गलतफहमी हो जाएगी लोगों को, ऐसी गलतफहमी हो जाएगी नहीं है सर, डॉलर को कन्वर्ट करना है रुपीस में, ये तो बड़ा आसान काम है। आसान नहीं है, ये भी सिखाऊंगा मैं कि कैसे कन्वर्ट होता है, डॉलर को रुपीस में कन्वर्ट करना है, रुपीस को पाउंड्स में कन्वर्ट करना इतना आसान नहीं है, बच्चे तो उलझ जाते हैं। विश्वास मानो आखिरी दिन तक मेरे पास क्वेश्चंस आते कि सर डिवाइड होगा कि मल्टीप्लाई, हमको यही समझ में नहीं आता। आपको भी अभी थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा, चिंता मत करो, बस मेरे में साथ साथ चलो। ठीक है सर, ये बात यहाँ तक हमको समझ में आई कि ये तो नहीं पढ़ने वाले, ये तो कोई सेंस ही नहीं है, ये थोड़ी नहीं पढ़ना है, रिस्क कहाँ है इसमें? चलो मैं रिस्क बताता हूँ। ये जो कंपनी है सर, कंपनी का नाम क्या लिखे, कंपनी का नाम बी लिमिटेड लिख देते हैं। ये जो कंपनी है बी लिमिटेड, वो इंपोर्ट करती है मिस्टर ए से, और मिस्टर ए को आज पेमेंट नहीं करना है, एक लाख डॉलर का ही पेमेंट करना है, और आज से तीन महीने बाद पेमेंट करना, आज से तीन महीने बाद। डॉलर का रेट अभी क्या चल रहा है? 78। बी लिमिटेड परेशान है, और क्यों परेशान है? बी लिमिटेड इसलिए परेशान है कि जब तीन माह बाद हम डॉलर्स खरीदेंगे तो हो सकता है कि रेट 78 से ज़्यादा हो जाए, हो सकता है जो स्थिति चल रही है कोविड वगैरह, अब जो भी बोले, हो सकता है रेट 78 से ज़्यादा हो जाए। कौन परेशान है? बी लिमिटेड। हो सकता है कि रेट एक डॉलर का मान लो तीन महीने बाद अस्सी रुपए हो जाए, तो जो एक लाख डॉलर आज हम 78 का खरीदते, 78 लैक्स खर्च होता, उसी के लिए अब हमें 80 लैक्स खर्च करना पड़ेगा। इस भाई साहब को तो एक लाख डॉलर ही मिलेगा, इसका कोई टेंशन नहीं है, टेंशन हमारा हो गया। और हमारा कितने का लॉस हो सकता है अगर देखा जाए तो बैठे बिठाए दो लाख रुपए का लॉस हो सकता है। ये जितना था उतना ही पैसा मांग रहा, इसकी गलती नहीं है। गलती किसकी है? गलती है कि रेट बढ़ गया तो क्या करें। सर एक बात बताएं, आज ही खरीद के रख लो। अच्छा हाँ सर, आज खरीद के रख लो ना डॉलर, टेंशन खत्म, तीन महीने बाद पेमेंट कर लेंगे, अब तो टेंशन खत्म हो जाएगा। क्या आप आज खरीद के रख सकते हो डॉलर्स? एक्चुअल में मिस्टर ए को डॉलर का पेमेंट होगा कैसे? सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यह है, सोच के देखते हैं। पहली बात, डॉलर खरीदने जाएंगे हम लोग, कहाँ जाएंगे सर? कोई एथोराइज डीलर होगा? हाँ, इतने तो सीए फाइनल में हो, तो मान लो बैंक जाओगे आप, बैंक गए डॉलर खरीदने के लिए। ये बैंक, सर बैंक कौन सा है? बैंक है State Bank of India, authorised dealer. और भी बैंक हो सकता है, और भी ले लो। और सर और कौन हो सकता है? एच डी एफ सी, ये लो, ये बाहर यूएस का नहीं है, ये दोनों बैंक इंडिया के ही है, ठीक। तो आप डॉलर खरीदने गए, क्या ऐसा अब एसबीआई के पास पहुंचे तो उन्होंने कहा आज डॉलर है 78 का, और एच डी एफ सी के पास पहुंचे तो उन्होंने कहा आज डॉलर है 78.25 का। क्या सभी बैंक्स में डॉलर का रेट एक जैसा होता है कि अलग-अलग हो सकता है? सोच समझ के जवाब देना। हर बैंक में, मैं जिस भी बैंक में जाऊं, सब में डॉलर, डॉलर मतलब फॉरेन करेंसी, आप कुछ भी ले लीजिए, मैं डॉलर को बेस ले रहा हूं। डॉलर का रेट सारी बैंक्स में एक ही रेट होता होगा कि अलग-अलग हो सकता है? और डॉलर का रेट डिसाइड कौन करता है? गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि हाँ सभी बैंक सुन लो, डॉलर आज आपको इसी रेट पे बेचना है। क्या ऐसे डिसाइड होता है? डॉलर का रेट डिसाइड कैसे होता है? सवाल सिंपल है, इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा, डिमांड एंड सप्लाई से। ठीक है सर, यहां तक हमको मालूम है डिमांड एंड सप्लाई, ये तो हमको पता है, पर ये नहीं पता क्या हर बैंक में डॉलर का रेट अलग-अलग हो सकता है? अलग-अलग हो सकता है। दुकान है ना भाई, एसबीआई की अपनी दुकान है, एचडीएफसी की अपनी दुकान है, अलग-अलग होता है तो समस्या क्या आएगी मालूम है? लोग यहां से डॉलर खरीद के यहां बेच देंगे, आर्बिट्रेज हो जाएगा। आर्बिट्रेज तो पता है ना, डेरिवेटिव पढ़ा, सस्ते में खरीद के महंगे में बेच देंगे। और जैसे ही सस्ते में खरीदेंगे तो यहाँ डिमांड बढ़ जाएगी। अगर डिमांड बढ़ेगी तो क्या डॉलर का रेट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा? यस। और यहाँ बहुत सारे लोग डॉलर बेचने आएंगे तो यहाँ डॉलर का रेट ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। आर्बिट्रेज की वजह से डॉलर का रेट लगभग एक बराबर होता है, लगभग एक बराबर मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि बिडास्क एक बेचने का रेट खरीदने का रेट अलग-अलग होता है, इसकी वजह से आर्बिट्रेज नहीं होता। पर फिर भी अभी तो आपको समझ में नहीं आएगा, मैं आपसे एक ही बात बोल रहा हूँ, बैंक में, दो बैंक में रेट अलग-अलग हो सकते हैं।
ठीक है जी, ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। सर आप वो बात कर रहे थे ना, तीन माह की बात कर रहा हूँ, थोड़ा सा धीरे धीरे बात करेंगे। ठीक है सर, तो ये हम लोगों को समझ में आ गया। अब आगे चले। हाँ, तो अब मान लो तीन महीने की बात ही छोड़ दो, आज मिस्टर ए को पेमेंट करना है तो क्या होगा? मान लो हम स्टेट बैंक के पास गए डॉलर खरीदने के लिए, तो क्या ऐसा होता होगा कि स्टेट बैंक को हमने गिना पैसा, कितना गिना, 78 लैक्स, और हमने स्टेट बैंक को दिया और स्टेट बैंक ने हमको एक लाख डॉलर दे दिया, एक बैग में हमने वो डॉलर्स रखे और हम यूएस पहुंच गए, ऐसा होता है क्या? नहीं सर। तो सर कैसे होता है? बेटे सुनो ध्यान से, एसबीआई का यूएस की किसी बैंक में, सर बैंक का नाम बोलता हूँ, मान लो एचएसबीसी या सिटी बैंक, जो भी बोल सकते हो, तो एसबीआई का यूएस की किसी बैंक में, यूएस एस यहाँ क्या चलता होगा, डॉलर, तो इसका एक अकाउंट होता होगा यहाँ, किसके पास, एच एचएसबीसी के पास। ठीक है, ठीक है, यहाँ अकाउंट होता होगा। जैसे ही बी लिमिटेड एसबीआई के पास डॉलर खरीदने जाएगी तो एसबीआई पूछेगा भाई पैसे किसको देना है डॉलर्स, तो बताना पड़ेगा मिस्टर ए को। बोले कब देना, बोले आज ही देना, तो उसका कुछ इनवॉइस वगैरह ये लगेगा। तो ठीक है, बोले ठीक है पैसा जमा करो, आप एसबीआई में जमा कर दोगे 78 लैक्स, और एसबीआई वाला किसको फोन लगा देंगे, एचएसबीसी को, कि इनका कोई मिस्टर ए आएगा उसको डॉलर एक लाख दे देना। ठीक है, जनरली ऐसे होता है। अब आप ये बोल रहे हो, इसके लिए आप पढ़ोगे फॉरेन करेंसी अकाउंट आएगा, मतलब एसबीआई का एचएसबीसी में अकाउंट है, इसको बोलते हैं फॉरेन करेंसी अकाउंट, नोस्ट्रो वगैरह कुछ नाम आएंगे अजीब अजीब से अभी हम। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में। अब आप क्या बोल रहे थे, हमें जो पेमेंट करना वो आज नहीं करना, आज से तीन महीने बाद करना। ठीक है सर, तीन महीने बाद। तो दिक्कत क्या है, आज क्या डॉलर खरीद के रखा जा सकता है? सवाल है, खरीदेंगे ही क्यों, खरीदते तो आज, हम तो खरीदेंगे तीन महीने बाद भी नहीं, हम तो यहाँ पैसे देंगे और इधर ही डॉलर ट्रांसफर होगा। खरीद के तो आप रख ही नहीं सकते। क्यों सर? फेमा वगैरह बीच में आता है, आपको जिस दिन डॉलर की जरूरत है उसी दिन डॉलर बेचा जाएगा आपको। That's it. तो सर हमें तीन माह बाद ही खरीदना पड़ेगा। हाँ जी, तीन महीने बाद ही खरीदना पड़ेगा। अब तो डर है। तो अब जो बी लिमिटेड है वो कहती है आपसे सीए साहब अब बताओ कि हम क्या करें, हमारी चिंता को दूर करो। और चिंता ही को दूर करने के लिए ही तो आप हो, उसी को तो मैनेज करना है। चिंता को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रिस्क। रिस्क को ही तो मैनेज करना है, इसलिए हमें ये चैप्टर पढ़ना जरूरी है। सर तो कैसे मैनेज करना, यही तो मैं पढ़ाने वाला हूँ। और सिर्फ बात इंपोर्ट या एक्सपोर्ट समझ रहे हो, एक्सपोर्ट में भी रिस्क है कि नहीं? एक्सपोर्ट किया हमने, मान लो इसी को, तो उधर से कौन सी करेंसी मिलेगी? सर उधर से रुपया भी तो मिल सकता है। मैंने कहा रुपया को छोड़ो, उधर से मिलेगा डॉलर, मान लो उधर से मिलेगा डॉलर, तो क्या वो डॉलर को लेकर आप इंडिया में घूमोगे? नहीं, उसको किसमें कन्वर्ट करवाना पड़ेगा? रुपीस में। तो अब देखो, अब मैं, अब मुझे, मैं क्यों परेशान हूं? एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट किया, ठीक है, एक्सपोर्ट किया तो वो जो डॉलर आया है तीन महीने बाद आएगा, तो मुझे डर है, डर है कि यार जो आज डॉलर 78 रुपए का बिक सकता है, जो डॉलर मिलेगा मैं डॉलर देकर 78 रुपए ले लूंगा, लेकिन अगर तीन महीने बाद रेट 75 हो गया तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। बात समझ में आ रही है? इंपोर्ट जो कर रहा है उसको भी टेंशन है, उसको किस बात का टेंशन है, कहीं डॉलर का रेट बढ़ ना जाए, और जो एक्सपोर्ट कर रहा है वो भी परेशान है, क्यों, कहीं डॉलर का रेट कम ना हो जाए। परेशान तो दोनों ही लोग हैं। और ना बड़ी बड़ी बातें क्या होती है, बड़ी बड़ी बातें ये हो सकती है कि कोई आपसे पूछेगा कि बताओ यार डॉलर का रेट बढ़ना चाहिए कि कम होना चाहिए फ्यूचर में, बताओ, आप ही बताओ, मैं भी तो सुनना चाहता हूँ। डॉलर का रेट बढ़ना चाहिए कि कम होना चाहिए, डॉलर महंगा होना चाहिए कि सस्ता होना चाहिए? दिल से आवाज़ निकलती है, दिल से, मतलब इंडिया मतलब हमें इज्जत की बात होती है, सर डॉलर का रेट कम हो जाना चाहिए, डॉलर सस्ता हो जाना चाहिए। अब भाई डॉलर सस्ता होगा तो एक्सपोर्ट वाले तो बर्बाद हो जाएंगे, जो एक्सपोर्ट करने वाले एक्सपोर्ट ही नहीं करेंगे क्योंकि डॉलर तो सस्ता हो जाएगा। मतलब यार यूएस में मैं एक्सपोर्ट करता था, जो आज 78 का मिलेगा मुझे 78 रुपए मिलेगा, कल को अगर वो 50 रुपया हो गया तो मुझे तो 50 रुपये ही मिलेगा, तो मैं क्यों एक्सपोर्ट करूं? और इंडियन इकोनॉमिक्स के हिसाब से इंपोर्ट अच्छा है कि एक्सपोर्ट? Sir export. तो अगर डॉलर महंगा होगा तो किसको बढ़ावा मिलेगा? एक्सपोर्ट। आप खुद सोचो आराम से। और भी बहुत सारी बातें मैं कर सकता हूं, अभी नहीं करूंगा, जब चैप्टर्स धीरे धीरे बढ़ेगा तब। तो सर आप बताओ ना, डॉलर महंगा होना चाहिए कि सस्ता होना चाहिए? बेटे बहुत सारे फैक्टर्स है जो सोचना पड़ता है। आप ये नहीं बोल सकते कि डॉलर महंगा होना चाहिए, आप ये भी नहीं बोल सकते कि डॉलर सस्ता होना चाहिए, दोनों ही चीजें हैं। खैर बहुत सारी बातें हो गई। इसके अलावा और कैसे रिस्क हो सकता है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो है, आप इन्वेस्टमेंट करते हो, इन्वेस्टमेंट इंडिया में ठीक है, पर इसके अलावा भी तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो ना यूएस में, वहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट देखना पड़ेगा, और ये भी देखना पड़ेगा कि जब हम इन्वेस्टमेंट जो कर रहे हो जब वापस आएंगे तो डॉलर का रेट क्या होगा। ठीक है, हम बोरोइंग करेंगे, बोरो बाहर से बोरो भी तो कर सकते, अगर कहीं सस्ते में आपको बोरोइंग, अ, सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो वहां से बोरो कर लो विदेश से। पर एक चीज और देखनी पड़ेगी ना रेट ऑफ इंटरेस्ट के अलावा, क्या चीज यार, करेंसी स्ट्रांग हो रही है का सस्ता हो रहा है, ये सारी चीजें देखनी होगी। ये सब कुछ पढ़ना हमें किसमें, फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। ठीक है, मजा आएगा, बस मुझे आपके साथ की ज़रूरत है और मुझे उम्मीद है कि आप पक्का मेरा साथ दोगे। धीरे धीरे बात करेंगे। एक बार डिस्कस कर लें कि इस चैप्टर में हमको क्या-क्या पढ़ना है।
तो चैप्टर नंबर थ्री है हमारा foreign exchange risk management. Exposure लिखा है, एक्सपोजर मतलब रिस्क ही होता है, एक्सपोजर मतलब अमाउंट। ये एक्सपोजर मैं कराऊँगा, करेंसी एक्सपोजर आएगा ना, ठीक उस समय। तो हमें क्या क्या डिस्कस करना है, एक तो बेसिक्स से डिस्कस करना है। सर बेसिक्स क्या है? बेसिक्स वो चीज़ें हैं, बेसिक्स से क्वेश्चंस नहीं आते हैं यार डॉलर को रुपया में कैसे कन्वर्ट करना, रुपया को डॉलर में कैसे कन्वर्ट करना, ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें जिससे क्वेश्चन नहीं आएंगे, पर बिना इसे पढ़े ये आगे के टॉपिक आप नहीं पढ़ पाओगे। ठीक है, ठीक है सर। तो बेसिक्स आपको पढ़ना जरूरी है। आज की पूरी क्लासेस बेसिक्स में ही जाएगी। आज ब्रेक से पहले, ब्रेक के बाद हम बेसिक्स ही डिस्कस करेंगे। और मेरा अनुभव कि आज तक बच्चे जो गलतियां करते ना, क्या सर ये कॉन्सेप्ट आपसे बन जाएंगे? आराम से बनेंगे, कुछ नहीं है इसमें। अगर आपको नहीं आएगा, कुछ नहीं बनेगा तो बेसिक्स नहीं बनेगा। हाँ जी, आखिरी तक बच्चे ये पूछते कि सर समझ में नहीं आता बिड रेट लेना कि आस्क रेट लेना। सर ये क्या होता है? जो ऑलरेडी कहीं ना कहीं से क्लास लिए उनको पता है कि क्या होता है, उनको ये नहीं मालूम कि डिवाइड किया मल्टीप्लाई, क्रॉस रेट नहीं आता, तो वो सब सीखना पड़ेगा। इसके बिना ये कुछ नहीं हो सकता। सबसे मुश्किल काम है बेसिक्स। बहुत धीरे से करेंगे, ध्यान से करेंगे, लॉजिक के साथ करेंगे, फिर मैं फॉर्मूला भी समझाऊंगा सब कुछ। ठीक है सर। फिर यहाँ आर्बिट्रेज, आर्बिट्रेज यहाँ भी है सर, यस यहाँ भी आर्बिट्रेज है। उसके अलावा forward contract, sir forward contract तो हमने ऑलरेडी डेरिवेटिव्स में पढ़ रखा है। हाँ जी, यहाँ भी पढ़ना है आपको, और यहाँ तो और डिटेल्स में पढ़ना है। इसके बाद कुछ कवर डील है, एक्शन रेट जो है ना, एक डॉलर यार फ्यूचर में अस्सी हो जाएगा, तो वो अस्सी क्यों होगा यार, क्या फैक्टर्स है, वो सब कुछ पढ़ना है यहाँ। तो टोटल मिलाकर मैंने कितने टॉपिक्स में कवर्ड कर रखा है इसको, फोर्टीन टॉपिक्स। सर चौदह टॉपिक्स पढ़ना, हाँ भाई मैंने तो पहले ही बोला थोड़ा सा बड़ा चैप्टर्स। इसमें करेंसी एक्सपोजर है, कैंसलेशन है, फॉरेन करेंसी अकाउंट है। फॉरेन करेंसी अकाउंट का मतलब वही मैं बता रहा था, नोस्ट वहाँ जाके वहाँ अकाउंट खुलेगा, एसबीआई का वहाँ अकाउंट है, this is foreign currency account. हमें कहाँ से बोरोइंग करना चाहिए, हमें किस करेंसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, हमारी अलग-अलग जगह ब्रांचेस है तो कैश मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए। स्वैप यहाँ भी है और swap interest rate risk management में भी था, पर वहां स्वैप था इंटरेस्ट रेट स्वैप। एक क्वेश्चन है उसमें जो उस जो क्वेश्चन में लिखा हुआ कि ये करेंसी स्वैप है करके, याद है, पर वो करेंसी स्वैप का क्वेश्चन नहीं था। मैंने आपको पहले भी ये वो एक्चुअल में इंटरेस्ट रेट का ही था। यहाँ भी स्वैप है पर यहाँ आपको करेंसी स्वैप पढ़ना।
एक क्वेश्चन इकोनॉमिक एक्सपोजर का है और कुछ ऐसे जो अजीब से क्वेश्चन है जो कहीं कवर नहीं है उसको मैंने रेसिडुअल में डाल रखा है। ठीक है सर, इन सब चीज़ों का मतलब आपने डिटेल में नहीं समझाया, क्यों समझे भाई, आराम से करेंगे ना धीरे धीरे, जब इस टॉपिक पे आएंगे तो ये समझेंगे। ठीक है, हर एक टॉपिक में क्वेश्चन है, तो आप ये नहीं कह सकते कि यार इससे क्वेश्चन आता है किससे नहीं आता। हाँ, जहां से आता है मैं पक्का बता दूंगा कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करना है। ठीक है जी, ठीक है, तो स्टार्ट करें। यस, स्टार्ट कहाँ से करेंगे सर? स्टार्ट करेंगे बेसिक से। लिखना नहीं है आपको, सब कुछ लिखा हुआ है। ठीक है जी, सब कुछ लिखा हुआ है, आपका टाइम बर्बाद नहीं होना चाहिए, इस हिसाब से मैंने इस बार क्लास इसी तरह से डिजाइन किया है। ठीक है, हाँ, एग्जाम्पल वगैरह का तो सॉल्यूशन अपने हाथ से मन, देखो मेरी बात खैर वो तो मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अब सुनो आगे, सबसे पहली बात कि सर एक्सचेंज रेट क्या होता है? Dollar one is equal to rupees seventy eight, this is exchange rate. क्या एक्सचेंज रेट का डेफिनेशन आ सकता है एग्जाम में? सवाल ही पैदा नहीं होता कि भाई price of one country's currency express हो रहा है अनदर कंट्रीज करेंसी, इसी को एक्सचेंज रेट बोलते हैं। एक्सचेंज रेट को दो तरह से शो कर सकते हैं, एक होता है डायरेक्ट कोट और एक होता है इनडायरेक्ट कोट। अगर आप बैंक जाते हो और बैंक जाकर पूछते हो डॉलर एंड रुपी के बीच में क्या स्थिति है, डॉलर और रुपी के बीच में क्या स्थिति है, ठीक है, तो बैंक दो तरह से जवाब दे सकता है। डॉलर एंड रुपी के बीच में क्या एक्सचेंज रेट है, तो बैंक दो तरह से जवाब दे सकता है। एक तो बोल सकता है भाई एक डॉलर सेवेंटी एट रुपीज का है, ठीक है, या तो बोल सकता है एक रुपए बराबर कितना डॉलर, तो one divided by seventy two, one divided by seventy eight, sir dollar zero point zero one two eight. It means bank ऐसे भी बोल सकता है, बैंक ऐसे भी बोल सकता है। आपको इंडिया की मैं बात कर रहा हूं, इंडिया की, आपको अच्छा कौन सा लग रहा है जो एक बार में समझ में आ रहा है? सर ये वाला, this is direct quote.
ये वाला इनडायरेक्ट कोट एग्जाम में कभी आया नहीं है कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर। हाँ सुनो, अभी अभी आया था, पर वो चार नंबर का क्वेश्चन है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करो, जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना तो वन से डिवाइड कर देंगे। क्या ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। पर नॉलेज के लिए जरूरी है कि डायरेक्ट, अगर आपको डायरेक्ट कोट और इनडायरेक्ट कोट नहीं भी पता है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरा ऐसे पूरा फॉरेक्स हो जाएगा, उसके बिना भी हो जाएगा। पर एक बार आइडिया ले लें, डायरेक्ट कोट मतलब क्या होता है? Sir one unit of foreign currency, one unit of foreign currency, how many units of Indian currency, Indian मतलब होम करेंसी। और indirect quote, one unit of home currency, how many units of foreign currency. That's it. कोई दिक्कत है यहां तक? सर फॉरेक्स पढ़ने के लिए क्या हमें करेंसी का पूरी तरह से नॉलेज होना जरूरी है? पूरी तरह से नॉलेज का मतलब, मतलब सर एक डॉलर का रेट अभी क्या चल रहा है मार्केट में, एक पाउंड का रेट अभी क्या चल रहा है, हाँ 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 हाँ, जरूरत नहीं है। आपको कुछ करेंसी के विषय में ज-, जरूर जानकारी रहनी चाहिए। कुछ करेंसी, पूरा नहीं, रेट नहीं, आइडिया। सपोज एक होता है यूएसडी, यूएसडी मतलब यूएस डॉलर, कहाँ चलता है? यूएसए में। एक होता है जीबीपी, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड, ठीक है। और कौन सी करेंसी? आईएनआर मतलब इंडियन रुपीस। इसके अलावा क्या है? तो इसके अलावा और क्या आता है? जेपीवाई, जापानीज येन और यूरो। ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर करेंसी है। पॉपुलर करेंसी मतलब, मतलब हमारे SFM में ये करेंसी हर क्वेश्चन में यही करेंसी मिलेगी, इसके अलावा भी मिल सकती है पर यही करेंसी मिलेगी, ठीक है। ये जो लिखा मैंने, ये लिखा आईएसओ कोड में, इसको सिंबल में कैसे लिखते हैं? डॉलर कैसे बनाते हैं ये, पाउंड कैसे ये, आईएनआर कैसे ये, येन कैसे ये, और यूरो कैसे ये सिंबल है। तो सर इसमें नॉलेज की क्या ज़रूरत है? नॉलेज की ये ज़रूरत है कि आपको, आपको सबसे पहले ये पता करना है कि इन जो दी गई करेंसी इसमें से सबसे महंगी कौन सी। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि दुनिया की सबसे महंगी करेंसी कौन सी, ये जो दी गई करेंसी है, यूरो का भी छोड़ दीजिए क्योंकि यूरो के विषय में डिस्प्यूट है थोड़ा सा, कभी डॉलर ज़्यादा बड़ा होता है, डॉलर महंगा रहता है तो कभी यूरो महंगा रहता है। मैं इन चार करेंसी की बात कर रहा हूँ। सर इसमें सबसे महंगी है पाउंड, ठीक है सर, उसके बाद है डॉलर, ठीक है, उसके बाद सर रुपीस, और सबसे सस्ता होता है ये। ये सीक्वेंस आपको याद रखना है। आपको ये जरूरत नहीं है जानने की कि एक पाउंड बराबर कितना डॉलर, नहीं, पर आपको ये जरूर याद रखना पड़ेगा। क्यों याद रखना पड़ेगा? क्योंकि मैं बताऊंगा कि क्या समस्या है। पाउंड सबसे महंगा, उसके बाद डॉलर, उसके बाद रुपीस, और सबसे सस्ता ये। याद रहेगा? या फिर कहीं लिख लेना कि यार इस सीक्वेंस में हमको मालूम है कि पाउंड सबसे महंगा होता है। ठीक ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट, इसको लिखते कैसे? एक डॉलर बराबर 78, ऐसा कौन बताया? डायरेक्ट कोट बैंक बताया। इसको जनरली ऐसे लिखते हैं, रुपीस पर डॉलर 78। इसका मतलब सर, इसका मतलब है एक डॉलर बराबर 78 रुपीस। और इसको कैसे लिख सकते हैं? डॉलर पर रुपीस। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब, इसका मतलब होता है वन, इसका होता है वन, बेस करेंसी बोल रहा हूं, one rupees is equal to कितना डॉलर। ठीक है, इसको ऐसे लिखा जाता है। आपके हमारे जो फॉरेक्स है ना, उसमें अधिकतर ऐसे ही लिखा मिलेगा। ओके, ठीक है। अब और सुनना मेरी बात को, तो चैप्टर स्टार्ट कर रहा है कि कर रहा है, पहले सुन तो ले, ये सब सारी चीजें काम आने वाली। ठीक है सर, अब जरा बोल के बताना, मैं आपसे कुछ चीजें पूछ रहा हूं। पाउंड पर डॉलर 0.245, इसका मतलब मुझे मार्केट से कोई लेना देना नहीं है, लेना देना आपको भी नहीं रखना कि कितने का एक्चुअल में है कि नहीं। मैं एक डॉलर साठ रुपया भी लिखूंगा, मैं एक डॉलर अस्सी भी लिख सकता हूँ, डजेंट मैटर। इसका मतलब क्या है ये बताओ सर। इसका मतलब है dollar one is equal to pound zero point two four five. ठीक है ना सर? बिल्कुल सही। लेकिन एक समस्या है, USD INR is equal to 72.50। इसका मतलब सर अभी आपने बताया कि बेस करेंसी ये होती है, हाँ, पर मैंने ये इसमें नहीं बताया था, मैंने इसमें बताया था। बात समझ लो, ये जो है ना ये सिंबल नहीं है, इसको हम वैसे क्या बोलते, इसको बोलते आईएसओ कोड।
जब भी ऐसा रहेगा, ऐसा, और आप खुद कॉमन सेंस लगा सकते हो, कॉमन सेंस। मैंने क्या बोला था, महँगा क्या है, डॉलर। तो आप क्या बोल रहे हैं, एक रुपया बराबर सेवेंटी टू डॉलर्स, कभी देखा है एक रुपया बराबर सेवेंटी टू डॉलर? सर आप ही तो बोल रहे थे कि मार्केट में क्या चल रहा है इससे कोई मतलब नहीं। भाई मैं ये बोल रहा था कि यार मार्केट में एक्चुअल में क्या चल रहा है, अगर एक्चुअल में अभी सेवेंटी एट चल रहा है और मैं सेवेंटी टू बोल रहा हूँ तो समझ में आता है, लेकिन आप ऐसा बोलोगे कि एक रुपया बराबर सेवेंटी टू डॉलर्स, ये तो बेवकूफी वाली बात है। तो सर एक्चुअल में इसको कैसे पढ़ा जाता है? अगर ये दिया है, सुनोगे सुनोगे सुनो बच्चे सब, अगर ये दिया है तो ये बेस करेंसी होती है, लेकिन इस तरह से दे रखा है तो बेस करेंसी ये नहीं होती, बेस करेंसी ये होती है। इसका मतलब है एक dollar is equal to rupees seventy two point five zero. ठीक है जी सर, बहुत बहुत मुश्किल नहीं है, धीरे धीरे प्रैक्टिस से हो जाएगा। सर फिर से कोशिश करें क्या? यस, अब जवाब देना आप मुझे। ठीक है जी, ठीक है। USD GBP, USD GBP one point five two seven five, इसका मतलब बोलो सर, ये तो आईएसओ कोड है, यस। तो सर अब हमारे लिए बेस करेंसी ये होगी, बिल्कुल सही। इसका मतलब सर, इसका मतलब है एक डॉलर बराबर पाउंड one point five two seven five. आ, क्या आपको ऐसा लग रहा है? अब क्या दिक्कत है? मैंने कहा ना आप कॉमन सेंस नहीं हटा सकते। आईसीएआई कभी-कभी धोखा देता है। सर धोखा देता मतलब यहाँ धोखा दिया गया है। वैसे तो नॉर्मली बेस करेंसी यही है, लेकिन थोड़ा सोच के देखो, एक डॉलर में कितना पाउंड, वन पॉइंट, मतलब बोलो महँगा क्या दिख रहा है, एक डॉलर में एक पाउंड से भी ज्यादा आ रहा है। जबकि मैंने क्या बताया सर, आपने बताया कि पाउंड सबसे महँगा है, यस। तो क्या ये गलत हो गया? यस, ये गलत हो गया। होना चाहिए था एक pound is equal to dollar one point five two seven five. Sir बिल्कुल दिमाग खराब कर रहे हो आप, धीरे धीरे करो, आराम से एक चीज पे फिक्स हो जाओ, कभी इधर हो जाते हो कभी इधर हो जाते हो। मैंने कहा ना धीरे धीरे सुनना। जब आईसीएआई हमें धोखा देगा, हमें ऐसा लगेगा कि ये धोखा हो रहा है, तो आपको ये सीक्वेंस याद रखना पड़ेगा। सर इसके अलावा भी कोई करेंसी आ गई तो फिर हम कितना याद रखेंगे? इसके अलावा कोई करेंसी आती है तो भगवान ही याद, हमें मतलब नहीं है, नहीं आएगी चिंता मत करो, मैं हूँ साथ में। इतनी करेंसी का तो याद रखना पड़ेगा आपको। कोशिश करें, ठीक है सर। अब, अब मुझे हेल्प चाहिए आपकी, हेल्प बिल्कुल ध्यान सावधानी से। ठीक है सर, अब हम तैयार हैं। तैयार हो?
I N R J P Y two point four three. जल्दी से बोलो, पहले सोच लेते हैं। सर I S O code है, यस, तो सर ये है बेस करेंसी, एक बार लिख के देख लें, rupees one is equal to yen two point four three. Sir एक रुपए में ज़्यादा येन आ रहा है और रुपया से भी सस्ता है येन, और एक रुपए में ज़्यादा, तो ठीक है ना सर, सही तो लिखा है, हाँ यही तो आपको सुनना पड़ेगा। अच्छा सर फिर से, सर फिर से, फिर से करूं, I N R G B P ninety one point two five seven five, जल्दी से बोलो, जल्दी से सर। एक ये बेस करेंसी है, एक रुपए में 91 पाउंड आ ही नहीं सकता, यहाँ धोखा है आईसीएआई का। तो अब आपको कोड जो है ऐसा करना पड़ेगा, pound one is equal to rupees ninety one point two five seven five. कैसा लगा? बस आईसीएआई जो कर रहा है वो यही खेल खेल रहा है, जबरदस्ती का, क्लियर कट नहीं दे रहा है। अगर क्लियर कट दे दे तो भाई हम तो कॉन्सेप्ट कर लेंगे, कॉन्सेप्ट का छोड़ो, लैंग्वेज तो सही बना कर दे, वो लैंग्वेज में ही गड़बड़ करता है, इसलिए आपको ये चीज़ें याद रखनी पड़ेगी। अब फिर से पूछूं, हाँ सर, अब तो सर हम जवाब देंगे, चलो ठीक है, तैयार हो ना? C H F A U D, C H F A U D one point three five two five. Sir इसका कैसे बताएंगे? हम्म, नहीं मालूम, मुझे भी नहीं मालूम, मालूम होगा भी तो नहीं मालूम, नहीं मालूम, अब क्या करें। पर इसी क्वेश्चन में और एक चीज बता रहा हूँ, ठीक है सर, क्या बता रहा जरा सुनना। GBP USD one point two five three five, कुछ तो मालूम होगा। हाँ सर ये मालूम है, सर ये मालूम है, ये है बेस करेंसी, क्योंकि एक पाउंड में डॉलर ज्यादा आता है, तो उसी हिसाब से ये भी बेस करेंसी हो गई। बात समझना, क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा, इससे इसमें हमें हम हाथ खड़े कर दिए कि सर ये तो हमको नहीं मालूम, पर ये तो मालूम है ना, तो इसको जैसे ही देखा कि यार इसमें इसको वन माना तो इसको भी वन ही मानेंगे, ठीक है, मुश्किलें नहीं आएगी, विश्वास रखो मुझ पे। पूरा पेपर्स देखा हुआ, RTP, MTP, study material, practice material, सब जगह आपको दिक्कत नहीं आएगी, मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, ठीक है। बस ये सीक्वेंस आप याद रखोगे।
ठीक है सर, तो स्टार्ट करें। यस, बेसिक्स ये थोड़ी बहुत जानकारी दिया मैंने क्योंकि एग्जाम में बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती हैं। ठीक है सर, तो अब क्या करें, अब लोग स्टार्ट। अभी क्या पढ़ा था, एक्सचेंज रेट क्या होता है, डेफिनेशन, और एक्सचेंज रेट को किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकती है बैंक, दो तरह से बता सकती है, या तो डायरेक्ट कोट में बताएगी या तो इनडायरेक्ट कोट में बताएगी। डायरेक्ट कोट क्या होता है कि भाई फॉरेन की एक यूनिट कितने रुपए है, और इनडायरेक्ट कोट क्या होता है, एक रुपया बराबर फॉरेन का कितना यूनिट्स। ठीक है, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, अगर मैं यूएस में पहुंचूँगा तो वहाँ डायरेक्ट कोट और इनडायरेक्ट कोट कुछ, कुछ और होगा, मैं वहाँ की बात नहीं करूँगा। ठीक है सर, तो बढ़ रहे हैं हम आगे। सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक्स। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बेसिक्स से क्वेश्चन नहीं आएगा, पर बेसिक्स के बिना बाकी कुछ बनेगा भी नहीं आपसे, पूरा फॉरेक्स नहीं बनेगा। तो एक्सचेंज रेट क्या होता है सर? एक्सचेंज रेट, देखो, exchange rate means price of one country's currency is expressed in another country's currency. ठीक है, इसमें तो कुछ था ही नहीं सर, इसको याद करेंगे क्या? क्यों याद करेंगे भाई, मेरी बात समझो। ऐसा थ्योरी जो हमें याद ही नहीं करना है, एक नॉलेज के लिए लिख रहा है कॉपी में, उसको आपको लिखने की जरूरत नहीं, उसको लिखा हुआ रहेगा। पर ऐसी थ्योरी जो आपको आनी है, आनी मतलब वो चार चैप्टर, तो उसको तो मैं लिखवाऊँगा, उसको मैं लिखवाऊँगा क्योंकि लिखोगे तो प्रैक्टिस होगी, इसको लिखने की जरूरत नहीं है। लिखना क्या है हमें, जो सॉल्यूशन है ना वो आपको लिखना पड़ेगा अपने हाथ से, मैंने डा-, डाला ही नहीं है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन बनाएँगे, मैं भी बनाऊँगा, आप भी बनाना, साथ साथ बनाएँगे, हमारा खुद का प्रेजेंटेशन होगा। एग्जाम्पल का जो सॉल्यूशन है वो भी मैंने नहीं दिया है इसमें, बुक्स में सॉल्यूशन नहीं है आपके पास एग्जाम्पल का, वो भी बनाना, आप भी बनाओगे, मैं भी बना। और जो क्वेश्चन है उसके सॉल्यूशन है तो उसके सॉल्यूशन किसके, आईसीएआई के सॉल्यूशन है, पर हम तो अपने तरीके से करेंगे। It means her question का सॉल्यूशन मैं भी लिखूँगा, आप भी लिखोगे, लेकिन जो थ्योरी काम का नहीं उसे हम क्यों लिखें। ठीक है जी। तो एक्सचेंज रेट का मतलब एक डॉलर साठ रुपया का, एक पाउंड एटी टू का, एक यूरो सत्तर रुपये पच्चीस पैसे का, डजेंट मैटर, ये तो हो गया। आगे बढ़ते हैं। एक्सचेंज रेट को जो एक्सप्रेस किया जा सकता है दो कोट में, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। डायरेक्ट कोट क्या होता है? Direct quote means one unit of foreign currency, important है। फॉरेन करेंसी का, फॉरेन करेंसी का वन यूनिट बराबर कितना रुपया, how many units of home currency, rupees per dollar, मतलब एक डॉलर सत्तर रुपये पचास पैसे, एक यूरो एटी थ्री, एक पाउंड नाइन्टी टू। इसको पढ़ के बताओ क्या लिखा है, आईएसओ कोड है। जनरली आईएसओ कोड में ये बेस करेंसी होती है। तो sir dollar one is equal to rupees, ठीक है, सही है, ठीक है जी, ठीक है। और लिखा तो है डायरेक्ट कोट ही तो है, एक डॉलर फॉरेन करेंसी का एक यूनिट बराबर होम करेंसी का कितना रुपये।
ऐसे ही क्या होता है इनडायरेक्ट, वन से डिवाइड करना और कुछ नहीं। Indirect quote means one unit of home currency is worth how many units of foreign currency. देखो यहाँ रुपया, यहाँ भी रुपया, यहाँ भी रुपया, यहाँ भी बेस करेंसी रुपया हो गया। One unit of home currency, how many units of foreign currency. तो पॉइंट नंबर वन में हमने कुछ किया ही नहीं, एक्सचेंज रेट की बात किया, वो एक्सचेंज रेट आपके सामने। पर याद रखना एक्सचेंज रेट को किस तरह से एक्सप्रेस, दो तरह से, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। एग्जाम में कभी नहीं आएगा कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता है। अब आ जाते हैं point number two, this is most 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 important, conversion of currency. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना क्वेश्चन नहीं होने वाला है, बिल्कुल नहीं होने वाला। तो ध्यान से समझते हैं, इस पे कुछ लिखने वाली बात है ही नहीं, कॉमन सेंस वाली बात है। एग्जाम्पल नंबर वन, अब ठीक से जवाब देना। रुपीस पर डॉलर मतलब एक डॉलर कितने का है, सत्तर रुपया पचास पैसे का। तो बताओ एक लाख डॉलर्स में कितने रुपए लगेंगे? एक लाख डॉलर, वन लाख डॉलर खरीदने के लिए कितना रुपया लगेगा? जल्दी से जवाब चाहिए मुझे, टाइम है आपके पास। हाँ जी, अब कुछ बच्चे बड़े एक्सपर्ट हैं, उन लोगों को तो ये क्या क्वेश्चन है, ये तो यार सर कोई भी दे देगा, ये तो पांचवी क्लास का बच्चा भी जवाब दे देगा। हाँ, इतना आसान नहीं है। सुनो, एक होता है unitary method. Unitary method sir क्या होता है? यूनिटरी मेथड ये होता है, एक डॉलर कितने का है, सत्तर रुपये पचास पैसे का है, तो एक लाख डॉलर कितने का, X. Cross multiplication this into this, तो सर डॉलर एक लाख इंटू सत्तर रुपये पचास पैसे डिवाइडेड बाय वन, तो आ गया रुपीस सत्तर लाख पचास हजार। सर हम ऐसे करेंगे क्या? हमको बच्चा समझा कि बस मैं यही तो कहना चाहता हूँ, हम ऐसे नहीं करेंगे, होना ऐसे ही चाहिए पर इतना टाइम नहीं है हमारे पास। तो सर फिर कैसे करेंगे? अब सुनना कैसे करेंगे, मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, सुनो, मैं होता तो मैं क्या करता। पहले मेरी बात सुन लो, जो बड़े एक्सपर्ट लोग बैठे हैं ना, जो सो क्या टाइम पास कर रहे हो सर, आगे चलो, आगे जाओ ना, बड़ी दिक्कत होने वाली है, तो सुनते जाओ ध्यान से। करेंसी कौन सी है जिसको कन्वर्ट करना है? डॉलर। डॉलर को ही तो कन्वर्ट करना है। और रेट किसका दिया है, रेट किसका दिया, बेस करेंसी कौन सी सर? डॉलर ही है, डॉलर को ही कन्वर्ट करना है, डॉलर ही दिया है, तो सीधा मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक लाख डॉलर इंटू सत्तर रुपये पचास पैसे, तो सर ये आ गया rupees seventy lakh fifty thousand. वाह सर क्या बात बताया आपने, ये तो हमको पहले से पता था, ये क्या स्पेशल काम किया आपने। हाँ अभी नहीं किया, आगे आने वाले एग्जाम्पल में चलते ना फिर समझ में आएगा, फिर वापस आऊंगा फिर कहूंगा देखो ऐसा हुआ था। ये लो एग्जाम्पल नंबर टू, है हिम्मत, चलो आंसर बोलो। रुपीस डॉलर पर रुपीस दिया हुआ है और डॉलर फिफ्टी थाउजेंड बराबर कितना रुपए। सुनो, जो बच्चे यूनिटरी मेथड में एक्सपर्ट है तो मैं फिर से यूनिटरी मेथड अब की बार नहीं करवाऊंगा, मैं कर रहा हूं फिर से यूनिटरी मेथड से करवा रहा हूं ताकि लॉजिक समझ में आ जाए, नहीं तो सोचोगे सर रटवा रहे हैं करके, पहले लॉजिक समझ लो। ठीक है सर बताओ सर, ये डॉलर है, dollar zero point zero one four zero बराबर होता है रुपीज वन, ठीक है। तो सर डॉलर फिफ्टी थाउजेंड बराबर कितना रुपए, तो ये दोनों मल्टीप्लाई और ये डिवाइड हो जाएगा, तो sir dollar fifty thousand into one divided by dollar zero point zero one four zero, answer पचास हज़ार divided by point zero one four zero, तो ये आ गया rupees three five seven one four two eight, three five seven one four two eight. पर क्या ये बच्चों वाला काम हम करेंगे? नहीं। तो फिर सर कैसे करेंगे? बस मैं वही तो बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनो मैं कैसे करता हूँ, मैं कैसे करूँगा। करेंसी कौन सी है जिसको कन्वर्ट करना है? डॉलर। बेस रेट क्या है, रेट किसका दिया सर? रुपीस का दिया। अब मल्टीप्लाई नहीं होगा, अब होगा डिवाइड। सर फिर से बोलना जरा, हाँ फिर से बोलूंगा ना, मतलब पचास हजार डिवाइड होगा zero point zero one four zero, तो आंसर आएगा rupees three five seven one four two eight. समस्या क्या है मालूम है? समस्या इतनी सी है कि आधे से ज़्यादा बच्चों का फ़ोन आता है एग्ज़ाम के पहले पहले कि सर एक चीज़ में कंफ्यूजन होता है कि डिवाइड करना है कि मल्टीप्लाई। शर्म आनी चाहिए, इसलिए तो मैं बेसिक पढ़ा रहा हूँ। डिवाइड करना है कि या तो ऐसे करो बच्चों टाइप का, अगर आपके पास टाइम है तो, टाइम ही तो नहीं है ना साहब, तो सर फिर कैसे करें बेटे? एक रूल्स बना लिया मैंने, अब रूल्स सुनो, कभी ये रूल्स फेल नहीं होगा। जिस, जिस करेंसी को कन्वर्ट करना है, जिस करेंसी को कन्वर्ट करना है, अगर उसी का रेट दिया है।
जिस करेंसी को कन्वर्ट करना है अगर उसी का रेट दिया तो सीधा मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है सर। जिस करेंसी को कन्वर्ट करना अगर उसका रेट नहीं दिया है तो फिर डिवाइड, सीधी सी बात है। इंपॉर्टेंट है कि बेस रेट क्या है। अगर ये डॉलर ही बेस रेट होता तो मल्टीप्लाई हो जाता भाई, पर डॉलर है पर बेस रेट तो रुपीज है, अपोजिट वाला, तो फिर डिवाइड ही करना पड़ेगा बस, और कुछ कोई रूल्स नहीं। सर लिखवाओगे क्या? हाँ मैं तो हिंदी में लिखवा दूँ। सर लिखवाओ ना, हिंदी में लिखवाओ, ठीक है तो हिंदी में लिख लेंगे। सर ये र-, याद करवा रहे हो आप, रटवा रहे हो, कर लो यूनिटरी मेथड, आपके पास टाइम है तो। सर ठीक है लिखते हैं। जिस करेंसी को, जिस करेंसी को कन्वर्ट करना है अगर उसी का रेट दिया है तो मल्टीप्लाई, नहीं तो डिवाइड। ये ब्रह्मास्त्र समझ लो आपको, कभी कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपने ये अच्छे से कर रखा है तो। ठीक है जी, ठीक है सर, चले कि आगे चल आपकी अग्नि परीक्षा, एग्जाम्पल नंबर थ्री, आपके पास टाइम है, जल्दी से जवाब चाहिए मुझको। आ गया? चलो सर स्टार्ट करते हैं। करेंसी कौन सी है? डॉलर। रेट किसका दिया है? पाउंड। डिवाइड की मतलब डिवाइड सर, डिवाइड बिल्कुल सही। Dollar forty thousand divided by one point five two three five, तो क्या जाएगा? पाउंड।
तो सर पाउंड आ गया two six two five five point three. Sir कितना डिजिट लेना पॉइंट के बाद वो डिस्कस करूंगा ना, अभी तो पूरा फॉरेक्स है, पर फिर भी अगर एक्सचेंज रेट है तो कम से कम चार डिजिट लेना चाहिए, एक्सचेंज रेट है तो। पर ये फिगर है तो फिर आप दो डिजिट में भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। ठीक है जी, चले आगे। सर एग्जाम्पल नंबर फोर फिर से देखते हैं, क्या दिया है, रुपीस, और क्या रुपीस का ही रेट दिया तो सर मल्टीप्लाई, हाँ हो गया ना यार, बड़ा सिंपल है सर। सोच, सोचना नहीं है कि यार इतना तो कुछ क्यों सोच रहे हो, सोच लिए दो एग्जाम्पल में और क्या सोचोगे यार। Into three point four two four five, पाँच हज़ार into three point four two four five, तो सर ये आ गया ये one seven one two two point five zero. ठीक है, ठीक है सर, अगला चलें। यस, एग्जाम्पल नंबर फाइव, ये काम की चीज़ है, ये काम की चीज़ है बच्चों, ये काम की चीज़ है। सर ये तो आईएसओ कोड है, हाँ तो सर हम इसको वन मानते हैं, एक डॉलर इज इक्वल टू इतना रुपया, सर ये तो सही दिया है, हम्म। पर इसको हम अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे, मतलब ये हम झेल नहीं पाते एक्चुअल में, हमारा क्वेश्चन गड़बड़ हो जाता है, इसलिए इसको प्यार से इस तरह से लिख लिया करो, रुपीस पर डॉलर, एक डॉलर बराबर इतना रुपया ना, तो इसको रुपीस पर डॉलर मैंने अपनी लैंग्वेज में लिखा। और ये कितना दिया, सत्तर रुपये पचास पैसे। हमेशा ऐसा ही करेंगे, हमेशा पूरे फॉरेक्स में। आज पहली क्लास है, मैं आज से ही बता देता हूं कि जब भी ऐसा देगा हम इसको ऐसे कन्वर्ट कर लेंगे। अब क्या है सर, अब ये क्या है, रुपीस, और रेट किसका है, डॉलर का, तो बोलो डिवाइड के sir divide rupees one lakh divided by seventy point five zero, तो डॉलर आ जाएगा one lakh divided seventy point five zero. तो सर ये आ गया one four one eight point four three four four zero ले लेता हूँ। ठीक है, चले जी आगे। यस, अब ये लास्ट एग्जाम्पल होगा, और इसके लास्ट ही है ना, यस सर लास्ट एग्जाम्पल है। तो बिल्कुल सावधानी से और सही सही जवाब दोगे, सावधानी से जवाब दोगे। एग्जाम्पल नंबर सिक्स क्या लिखा जरा देखते हैं। सर इसको हम अपनी लैंग्वेज एक रुपए बराबर इतना, ओहो एक रुपए बराबर इतना पाउंड तो हो ही नहीं सकता, धोखा है ये। तो सर है क्या, एक पाउंड बराबर, मतलब ये जो दिया है ये दिया rupees per pound. Okay sir 94.75, कौन सी करेंसी है ये अब आपको निकालना पड़ेगा। सर दिया है पाउंड और रेट भी पाउंड का दिया तो सर मल्टीप्लाई, हाँ बस हो गया भाई, pound forty thousand into ninety four point seven five, आ जाएगा रुपीस। तो सर ये आ गया rupees thirty seven lakh ninety thousand, that's it. तो मेरे ख्याल से आगे कन्वर्जन में कोई दिक्कत नहीं जाएगी, बस ये डाउट मत पूछना कि डिवाइड करना है कि मल्टीप्लाई, प्लीज हाथ जोड़ के बनती। ठीक है सर, अब क्या करना है, अब आगे चलें या ब्रेक ले लें? सर अभी तो यही पढ़ा है, ब्रेक क्यों इतनी जल्दी, एक पॉइंट और पढ़ लेते हैं ना। ठीक है जी, एक पॉइंट और पढ़ लेते हैं, नहीं तो ब्रेक ले लेंगे जैसा भी होगा, देखते हैं। और वो पढ़ने जा रहा है एक इंपॉर्टेंट बात, अब ध्यान से समझना मैं क्या पढ़ाने जा रहा हूँ। ये कौन है? बैंक, ठीक है सर। ये है कौन? राम। और यहाँ वाली पार्टी कहाँ की है? यूएस की। ये एक पार्टी राम ने इंपोर्ट किया है, ठीक है। तो सर राम को देना है डॉलर एक लाख, तो डॉलर यहाँ से खरीदना पड़ेगा सर बैंक से, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा, ठीक है सर। और एक पर्सन हो सकता है श्याम, यहाँ का और एक है, इससे एक्सपोर्ट किया है, एक्सपोर्ट, तो यहाँ डॉलर आएगा, डॉलर आएगा तो श्याम इंडिया में डॉलर लेकर थोड़ी नहीं घूमेगा यार। तो सर क्या करेगा ये, इसको बैंक को देगा, क्या देगा बैंक को? डॉलर, और बदले में क्या ले लेगा? रुपीस। एक जगह ध्यान से देखोगे तो एक जगह बैंक डॉलर बेच रही है और एक जगह डॉलर खरीद रही है, तो क्या ये एक ही रेट पे होता होगा और बैंक को प्रॉफिट कैसे होता होगा? बेटे बैंक कभी भी दो रेट बताती है, बेचने का रेट अलग और खरीदने का रेट अलग। मतलब सर बैंक का डॉलर बेचने का रेट अलग होता होगा और डॉलर खरीदने का रेट अलग। हाँ जी हाँ, अच्छा सर, और बैंक उसको इस तरह से कोट कर सकती है, रुपीस पर डॉलर Seventy seven point two five, seventy seven point five zero. क्या आप बता सकते हो कि राम को डॉलर बेचा जाएगा तो महंगे में बेचा जाएगा 77.50 में, और श्याम से डॉलर खरीदा जाएगा तो सस्ते में खरीदा जाएगा 77.25। श्याम से कहेगी कि श्याम आप डॉलर लेकर आओ, लेकिन बदले में हम आपको सिर्फ 77.25 देंगे, और अगर आपको डॉलर खरीदना है ना तो फिर आप 77.50 रुपया लेकर आना, तब हम आपको डॉलर देंगे। बात समझ में आती है? अच्छा सर, इस पे बैंक क्या करती? बैंक सर, बैंक इस पे डॉलर, हम बैंक के एंगल से ही सोचेंगे, हम कस्टमर के एंगल से नहीं सोचेंगे। सर क्यों? क्योंकि आगे आएगा, मैं जानता हूं कि कैंसलेशन वगैरह आएगा, फिर वहां मुझे बोलना पड़ेगा कि आप बैंक के एंगल से सोचो। भाई हमेशा हम बैंक के एंगल से, कि बैंक खरीदती है सस्ते में, बेचती है महंगे में। बैंक जिस रेट पे खरीदती है उसको कौन सा रेट बोलते हैं सर? इसको बाइंग रेट बोलते हैं, बाइंग रेट। स्टैंडर्ड लैंग्वेज में मालूम है इसको क्या बोला जाता है? हाँ सर बोलो। इसको बोला जाता है बिड रेट। और इस रेट को क्या बोलते हैं? इसको बैंक के एंगल से कौन सा रेट बोला जाता है? Selling rate. बैंक इस पे बेचती है महंगे में, और इसको क्या बोलते हैं? Ask rate, ask rate. तो और बैंक से प्रॉफिट कमा रही है, हाँ दिख रहा है, कितने का प्रॉफिट है सर? 25 पैसे, पॉइंट टू फाइव। इस पॉइंट टू फाइव को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं bid ask spread, bid ask spread. ये काम का नहीं है, पर ये काम का है और ये काम का है। मतलब, मतलब बिड रेट क्या होता है, आस्क रेट क्या होता है सर जी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सर। बहुत ज्यादा क्यों इंपॉर्टेंट है? इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब आप क्वेश्चन बनाओगे या जब, तो आपको पहचानना पड़ेगा कि डिवाइड करना मल्टीप्लाई वो तो ठीक है, पर रेट बिड वाला लेना है कि आस्क वाला लेना। सर सिंपल है, बैंक बेचेगी तो आस्क रेट, बैंक खरीदेगी तो बिड रेट, उसमें सोचने वाली बात क्या, कहना आसान है। फिर से बोल रहा हूं, फिर 50% से ज्यादा बच्चों का लास्ट में यही क्वेश्चन आता है एग्जाम से पहले पहले, सर समझ में नहीं आ रहा बिड है लेना होता है कि आस्क लेना होता है। बस इसी के लिए तो आज मेरी पहली क्लास चल रही है, और अभी जितना भी टाइम है उसमें हम बिड आस्क ही समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, ठीक है जी। तो स्टार्ट करें bid ask rate, yes sir start करें कि ब्रेक ले लें? सर ब्रेक ले ले, ब्रेक के बाद करेंगे क्या? एक्चुअली थोड़ा सा मौसम गड़बड़ चल रहा है तो ब्रेक ले लेना चाहिए मुझे। अभी एक बात समझ में आ गई ना, ब्रेक ले रहा हूं मैं, ब्रेक के बाद स्टार्ट करेंगे। बिड रेट क्या होता है सर? बैंक जिस पे खरीदती है, आस्क रेट बैंक, इतना आसान नहीं है। ब्रेक के बाद आपको समझ में आएगा कि यार ये तो बड़ा जबरदस्त काम है, लेकिन 100% ब्रेक के बाद आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में क्या है करके। ठीक है, तो ब्रेक ले रहा हूँ, जल्दी ले रहा हूँ, इसके बाद भले ही 2 घंटे की क्लास हो जाएगी। ठीक है जी, ठीक है, ब्रेक है जी, ब्रेक।